दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी कोई गाड़ी कहीं से गुजरती है तो उसके पीछे कुत्ते ऐसे दौड़ते हैं जैसे कि वो पकड़कर गाड़ी की ऐसी तैसी कर देंगे। दोस्तों, आपकी गाड़ी के पीछे भी कभी न कभी कुत्ते ज़रूर दौड़े होंगे। हालाँकि कुत्तों की आपसे कोई दुश्मनी नहीं होती है और ना ही आपकी गाड़ी से कोई नफरत होती है, लेकिन फिर वे ऐसा क्यों करते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर कुत्ते गाड़ियों के पीछे क्यों भागते हैं? अगर नहीं तो आज के video में हम आपको बताने वाले हैं कि अक्सर कुत्ते गाड़ियों के पीछे क्यों दौड़ते हैं और इसका वैज्ञानिक कारण क्या है। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, दरअसल इसके पीछे कुत्तों की एक खास आदत होती है। वे अक्सर अपने इलाके तय कर लेते हैं और अपनी चीज़ों पर अपनी पहचान बनाने के लिए उस पर टॉयलेट कर देते हैं, जिससे कि उसे गंध से पहचान सके। हम सभी जानते हैं कि कुत्तों की सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है, इसलिए वे काफ़ी दूर से भी चीज़ों को सूंघ कर पहचान लेते हैं। दोस्तों, जब कोई गाड़ी उस कुत्ते के इलाके में दाखिल होती है तो कुत्ते उस गाड़ी पर की हुई टॉयलेट की गंध सूंघ लेते हैं। जब वो किसी और कुत्ते की पहचान निकलती है तो उस कुत्ते को ये बर्दाश्त नहीं होता है कि उसके इलाके में कोई और कुत्ता आए, इसलिए कुत्ते भौंकने लगते हैं और गाड़ी के पीछे दौड़ने लगते हैं, ताकि वे उस कुत्ते को पहले से ही चेतावनी दे देते हैं कि ये हमारा इलाका है और यहाँ पर आना मतलब सीधे हमसे लड़ना है। इसलिए कुत्ते जब भी किसी नई गाड़ी को अपने इलाके में देखते हैं तो उसके टायर पर टॉयलेट करके उसे अपनी संपत्ति घोषित कर देते हैं, जिससे कि जब भी ये गाड़ी आए तो उसे समझ आ जाए कि ये तो उसी के इलाके की गाड़ी है। कुत्ते गाड़ियों के पीछे क्यों दौड़ते हैं, इसका सीधा सा मतलब यही निकलता है कि वे कोई दूसरा कुत्ता और उस कुत्ते की पहचान वाली चीज़ें उनके इलाके में नहीं देखना चाहते हैं। तो दोस्तों, जब आप किसी कुत्ते को अपनी गाड़ी के पीछे दौड़ते हुए देखें तो फिर समझ जाएं कि ये उसका इलाका है। तो दोस्तों, अब आप बिल्कुल सही तरीके से समझ गए होंगे कि आखिर कुत्ते गाड़ी के पीछे क्यों भागते हैं और इसका क्या Karan होता है। तो अगर आपको ये video पसंद आया है तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।